हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Govt. Exams Adda में। बच्चों, इस बार पता नहीं क्यों बहुत सारे यूट्यूबर्स ये अफवाह उड़ा रहे हैं कि इस बार का compartment exam नहीं होगा। अब आपका भी हो सकता है कोई पेपर ख़राब गया हो, या हो सकता है कि आपने बेसिक Maths लिया रहा हो, अ, टेंथ में और आपको मैथमेटिक्स लेना हो इलेवेंथ क्लास में, तो उस कंडीशन में भी आपको स्टैंडर्ड Maths का compartment exam पास करना होगा। बहुत से बच्चे ऐसे थे जिनका compartment 2 का एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया, या वो फॉर्म ही नहीं भर पाए, या फॉर्म भरे लेकिन उनका एग्ज़ाम छूट गया। तो अब वो बच्चे परेशान हैं कि सर अगर नहीं होगा तो मेरा क्या होगा, एक साल तो बेकार चला जाएगा। और ऐसी लगातार बहुत सारे मैसेजेस हमको मिलते हैं और देख करके बड़ा कष्ट होता है। पता नहीं क्यों ये लोग, इनको क्या मिलता है ये अफवाहें फैला करके। बच्चों देखो, जो भी compartment का एग्ज़ाम होना है, चाहे आप उसको compartment 3 कह लो, अगर, <clears throat> अगर आपने compartment 2 की परीक्षा दी है, या आपने 2019 की परीक्षा दी हो, या ऐसे बच्चे जो 2020 में एग्ज़ाम दिए हैं उनके लिए compartment 1 कह लो, ये परीक्षा निश्चित रूप से होगी और इसमें कोई संशय मत रखिए। अ, जो लोग कह रहे हैं कि नहीं होगी वो डरा रहे हैं ताकि आप उनकी वीडियो बार-बार देखो और ऐसा करने से उनका फ़ायदा होगा।
डाउटनट पर होगा अब आपके सभी Maths, Physics, Chemistry और Biology doubts का सफाया। बस अपने question की photo खींचे, crop करें और सबमिट करें। 3 सेकंड के अंदर पाएं उसका video solution. Class 6 से class 12 एवं NEET, IIT-JEE, mains और एडवांस लेवल तक। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut app, link video description में। डाउट हो तो डाउटनट करो।
देखो बच्चों, अ, जो मेन एग्ज़ाम है इसका रिज़ल्ट अगस्त के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आ जाएगा। उसके तुरंत बाद आपको एग्ज़ाम का फॉर्म भरवाया जाएगा जो compartment exam होगा, और सितंबर में आपकी परीक्षा होगी और सितंबर लास्ट तक ही आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। और इसमें कोई दो राय नहीं है, ये निश्चित है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो बहुत से बच्चों का साल ख़राब हो जाएगा और सीबीएसई ऐसा नहीं होने देगी। अब वो लोग जो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होगा, बहुत से लोग कह रहे हैं मेरे पास प्रमाण है, मेरे पास ये है वो है, उनके पास कुछ नहीं है। बस इतना जान लो कि एग्ज़ाम होगा। और अगर आपको भी लगता है कि आपको अगले एग्ज़ाम में compartment में बैठने की ज़रूरत है तो इन लोगों के बहकावे में मत आइए, अपना एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर दीजिए अभी से, ताकि आपको बाद में पछताना ना पड़े और आप आसानी से उसे क्लियर कर ले जाएं। तो बच्चों मैं आपको बता दूं, जो इसका फॉर्म भरना शुरू होगा वो अगस्त में शुरू होगा। सितंबर में इसका एग्ज़ाम का डेट आपको पता चल जाएगा। एग्ज़ाम्स आपके सितंबर में हो जाएंगे और रिज़ल्ट भी सितंबर लास्ट वीक तक आ जाएगा। बहुत ज़्यादा डिले होगा तो अक्टूबर का फर्स्ट वीक हो जाएगा और मार्कशीट वगैरह आपको जो ऑनलाइन मिलेंगी उसी के आधार पे आपका एडमिशन हो जाएगा। वैसे हमारी शुभकामनाएं आपके साथ में हैं कि आपका, अ, compartment exam आपको देने की ज़रूरत ही ना पड़े और आप लोग सभी अच्छे नंबरों से पास हो जाएं। जो इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम है बच्चों, वो तो अगले साल बोर्ड एग्ज़ाम के साथ में होगा, तो वो तो निश्चित है। उसके बारे में अगर कोई कहे कि नहीं होगा तो वो गलत है और वो होना ही होना है, तो इसके लिए कोई संदेह मत रखिएगा। हमारी तरफ से शुभकामनाएं हैं। All the best, may God bless you. Thank you for watching this video.